हरे कृष्णा। Srimad Bhagavatam स्कंध दो, कैंटो टू, प्रथम अध्याय का बारह नंबर श्लोक। किं प्रमत्तस्य बहुभिः परोक्षैर्हायनैरिह वरं मुहूर्तं विदितं घटते श्रेयसे यतः। किं प्रमत्तस्य बहुभिः परोक्षैर्हायनैरिह वरं मुहूर्तं विदितं घटते श्रेयसे यतः। अनुवाद और तात्पर्य श्रील प्रभुपाद के द्वारा श्रील प्रभुपाद की जय। अनुवाद, ऐसे दीर्घ जीवन से क्या लाभ जिससे इस संसार में वर्षों तक अनुभवहीन बने रहकर गवा दिया जाए। इससे तो अच्छा है पूर्ण चेतना का एक क्षण, क्योंकि इससे उसके परम कल्याण का मार्ग प्रशस्त होता है। तो आ, कितना ही हम दीर्घ जीवन जिए उससे कोई लाभ नहीं है। तो जीवन कितना भी दीर्घ हो, कुछ लोगों को बहुत आ, ये गर्व होता है कि हाँ एक सौ साल से भी ऊपर उनका उम्र हो गया है, फिर भी वो जी रहे हैं। कितने लोग जो है कम उम्र में पचास साठ सत्तर में ही गुजर जाते हैं। लेकिन ये कोई गर्व करने वाली बात नहीं है अगर उनका सौ साल उन्होंने बिना कृष्ण भक्ति के गुजार दिया तो। तो ऐसा जीवन तो पेड़ पौधे भी जीते हैं, कछुआ है, बहुत सारे प्राणी हैं जो बहुत लंबा जीते हैं। तो संसार के अनुभव जो प्राप्त करने के लिए जीते हैं, तो ऐसा जीवन का कोई लाभ नहीं है। भले ही आप अपना छोटा सा जीवन जियो, लेकिन पूर्ण कृष्ण भावना भावित जीवन है, तो ऐसे एक क्षण भी हमें परम कल्याण प्रदान कर सकते हैं। तो इसलिए परीक्षित महाराज को उत्साहित करने के लिए श्रील शुकदेव गोस्वामी ने जोर देकर कहा कि आप आप जो ये उत्तम प्रश्न पूछ रहे हैं, तो ये जो आप सात दिन भी भागवत सुनने के लिए श्रद्धापूर्वक बैठे हैं, तो ये बहुत महान कार्य है। ऐसे कार्य के प्रति केवल जो भगवान के शुद्ध भक्त है वही आकृष्ट हो सकते हैं, अन्यथा बाकी लोगों का जो कंपटीशन है कौन कितना ज़्यादा लंबा जिया, कोई मर गए तो ओहो बेचारा मर गए, कोई दुख नहीं होता हृदय में, लेकिन एक अहम भी होता है कि हम शायद बहुत समय तक जिंदा रहेंगे, ये तो मर गए। लेकिन कोई मर जाए तो उसमें हमें और ज़्यादा सीरियसली सोचना चाहिए कि मृत्यु किसी भी समय आता है। जो बुद्धिमान व्यक्ति है उनके मन में यही बात आती है खुद के बारे में कि किसी भी समय मृत्यु आ सकती है, तो एक एक क्षण भगवान की भक्ति में कैसे लगाया जाए, ये उनका एकमात्र चिंता होती है। तो इसीलिए राजा को प्रोत्साहित कर रहे हैं शुकदेव गोस्वामी। जो लोग भौतिक जगत के बाह्य लक्षणों से मोहग्रस्त रहते हैं, बहुत लोग आपको बोलेंगे कि ये कोई समय है, आप इतने कम उम्र में भगवान की भक्ति कर रहे हो, खाओ पियो मौज करो और क्या, लाइक that. लेकिन इससे तो बहुत समय निकल जाएगा, जीवन के तो आधा समय हम सो के ही गुजार देते हैं और बाकी समय जो है खाने पीने में, नहाने में, ब्रश करने में, खेलने कूदने में, बचपन का समय तो ऐसे ही बीत जाता है खेलने कूदने में। तो फिर व्यक्ति भक्ति कब करेगा, है ना? तो इसलिए बहुत कम समय रहता है। और पार्श्विक वृत्ति में, पार्श्विक वृत्ति किसे कहते हैं कि खाना है, पीना है, सोना है, मैथुन करना है, आहार निद्रा भय मैथुन। तो ये पार्श्विक वृत्ति है और ऐसे वृत्ति को लेकर ही पूरा जीवन नहीं बिताना है। हम आत्मा है, कृष्ण के अंश है। कृष्ण के अंश के होने के नाते हमारा जो है कोई कर्तव्य है कि हम भगवान की भक्ति करके भगवान के धाम वापस जाए, जो हमारा ओरिजिनल घर है। तो हमें पूर्ण चेतना में रहकर यह समझ लेना चाहिए कि बद्ध जीव को ये मनुष्य जीवन आखिर क्यों मिला है, और अगर मनुष्य को भगवान को जानने के लिए ये मनुष्य जीवन मिला है तो इसका सबसे सरल तरीका क्या, इजी वे क्या है कि हम भगवान तक इसी जीवन काल में पहुंच जाए। ये हमारा प्रश्न होना चाहिए। पूरे संसार में हर एक व्यक्ति प्रश्न कर रहे हैं, लेकिन पूर्ण प्रश्न और पूर्ण उत्तर तब होता है जब कोई कृष्ण के बारे में प्रश्न करते हैं और कृष्ण के बारे में उनको उत्तर प्राप्त होता है। विष्णु यामल तंत्र से श्रील जीव गोस्वामी ने सिद्ध किया है कि भगवान नाम के कीर्तन मात्र से मनुष्य सारे पापों के प्रभावों से मुक्त हो सकता है। हाँ, तो बहुत जन्मों से बहुत पाप करके क्रमिक उन्नति की गति पर हमें चौरासी लाख योनि बिताने के बाद ये मनुष्य योनि प्राप्त होता है। और बहुत सारे पाप कार्य का लेखा जोखा होगा अभी भी, है ना, लेकिन सारे पापों से हम मुक्त हो सकते हैं केवल कृष्ण का कीर्तन करके। मार्कंडेय पुराण से उद्धरण देते हुए श्री गोस्वामी जी कहते हैं कि मनुष्य को चाहिए वह ना तो भगवत भक्त की निंदा करे और ना उन लोगों की बात सुने जो भगवत भक्तों को छोटा बताने का प्रयास करते रहते हैं। तो भगवत भक्तों की निंदा तो हमें कभी श्रवण नहीं करना चाहिए। भगवत भक्त जो भी कार्य करते हैं उसमें कृष्ण का हाथ होता है, कृष्ण की कृपा होती है। तो कोई भी भगवत भक्त को हमें जज तो करने की कभी भी कोशिश नहीं करना चाहिए, उनके बारे में ना निंदा करना चाहिए और ना ही कोई बुरा सोचना चाहिए। इससे नुकसान उनको तो नहीं होगा, केवल हमको होगा। तो जितना हो सके हमें ये आदत त्याग देनी चाहिए, क्योंकि वैष्णवेरा क्रिया मुद्रा विज्ञ ना बुझाए, वैष्णव का क्रिया मुद्रा विद्वान लोग भी, विद्वान लोगों को भी समझ नहीं आता। तो इसीलिए हमें भले ही हम सोचे अरे ये तो कनिष्ठ वैष्णव है, ये तो मध्यम है, ये तो उत्तम है, हम उत्तम वैष्णव के साथ उत्तम व्यवहार करेंगे, कनिष्ठ वैष्णव के साथ जो है उसके हिसाब से हम सम्मान नहीं करेंगे। लेकिन हमें कनिष्ठ वैष्णव की भी निंदा करने का कोई अधिकार नहीं है, क्योंकि पूरे संसार में भगवान की शुद्ध भक्ति के प्रति आकृष्ट होने वाले आत्माएं बहुत कम हैं। शास्त्रों के आधार पर जीने वाली आत्माएं बहुत कम हैं। कोई भले ही कनिष्ठ वैष्णव भी हो, अभी अभी नया नया भक्ति में प्रवेश किया हो, फिर भी वो शुद्ध भक्ति के प्रति आकृष्ट हुआ है तो कृष्ण उनसे बहुत प्रेम करते हैं। कृष्ण सभी जीवात्माओं से प्रेम करते हैं, जैसे माँ दोनों ही पुत्र से प्रेम करते हैं, लेकिन जो बात सुनने वाले पुत्र है उनको फेवर करती है ज़्यादा। जो है जो बात नहीं सुनने वाला नालायक पुत्र है उसको बोलते हैं कि इनकी बातें सुनो तो तुम्हारा कल्याण होगा। सिमिलरली जो है सब तो भगवान के ही भक्त है, लेकिन फिर भी भक्त मतलब भगवान के अंश है सब लोग, लेकिन फिर भी जो भक्ति करते हैं अर्थात जो शास्त्रों में बताया गया है वो भगवान के आदेश है, जो आदेशों का पालन करते हैं और अपने वेगों को कंट्रोल करते हैं। मान लीजिए निंदा करने की बहुत प्रवृत्ति उत्पन्न हो गई, हमारे गले तक आ गया, अब नहीं हो रहा है, तो भी हमें सहन करना सीखना चाहिए। यही तपस्या है। मन का वेग आएगा, जीवा का वेग आएगा, उदर उपस्थ का वेग आएगा, वचन बोलने का वेग आएगा, अरे मैं भी इसको सुना दूं जरा आज, वाचो वेगम आएगा, तो क्रोध का वेग आएगा, तो सारे वेगों को सहन करना ही तपस्या है और जो सहन कर सकते हैं वही इन सब कार्यों से, जैसे निंदा करना, वैष्णव का कोई भी प्रकार से अपराध करने से खुद को बचा सकता है और बचते हुए वो भगवत धाम निकल ही जाता है। तो शास्त्रों में तो इतना कठोर निर्देश है कि कोई भगवान के भक्तों की अगर निंदा करे उसके साथ क्या करना चाहिए। इस तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद जी शास्त्र से उद्धरण देते हैं कि भक्तों को चाहिए कि निंदक की जीभ काटकर उसे निंदा करने से रोके और यदि ऐसा ना कर सके तो उसे चाहिए कि भगवत भक्त के निंदा सुनने की अपेक्षा आत्मघात कर ले। मतलब निंदा जो कर रहे हैं कृष्ण भक्त के, उनका जीभा काट सको तो काटो, नहीं तो निंदा नहीं, निंदा आपने सुना है ना, तो इससे अच्छा आप आत्मघात कर लो। मतलब इतना कठोर स्ट्रिक्ट जो है वो है इंस्ट्रक्शंस है शास्त्र में। और शास्त्र किसके वचन है? भगवान कृष्ण के। तो भगवान कृष्ण इतना स्ट्रिक्ट है इस मामले में, तो हमें कितना सीरियसली लेना चाहिए। खैर, हमें ये देखना चाहिए कि कोई अच्छा मैं शास्त्र की बात मानूं और जीभ काटना शुरू करूं जो निंदा करे, ऐसा नहीं करना है क्योंकि आपको पुलिस पकड़ लेंगी। तो इसीलिए आप क्या करें, जो तीसरा उपाय है कि निंदा, जो भी भक्त की निंदा शुरू हो रहा है तो वहाँ अगर आप उनको जो तर्क से हरा ना सको, अगर वो अवैष्णव है तो, और वैष्णव है तो आप उनका अपराध भी नहीं कर सकते, तो उस जगह को तुरंत परित्याग कर देना चाहिए। अब किस बहाने से परित्याग करेंगे वो आपको सोचना पड़ेगा। हो सकता है आप बोलेंगे कि मुझे नेचर्स कॉल है, इमीडिएटली जाना है। और बार बार जब आप कोई वरिष्ठ वैष्णव भी हो, अगर उनको निंदा करने की आदत हो, वरिष्ठ वैष्णव मतलब काफ़ी साल हो गया भक्ति में, अगर उनको निंदा करने की फिर से आदत वापस आई किसी भी कारण से, भक्तों की निंदा, तो तुरंत आप जो है हर बार एक ही बहाना जब करने लगेंगे कि मुझे नेचर्स कॉल आया है और चले जाएंगे उस जगह से, तो अपने आप समझ जाएंगे कि हाँ उनको अच्छा नहीं लगता अगर मैं कोई निंदा करता हूँ किसी का। क्योंकि आप अगर निंदा सुनते भी है भक्त का तो भी वैष्णव अपराध लगता है, इसलिए। तो एक बात और बहुत इम्पॉर्टेंट है कि कभी भी देवताओं का नाम भगवान के नाम के समान नहीं समझना चाहिए, ये नाम अपराध है। कोई भी ना तो भगवान के, भगवान से अधिक शक्तिमान हो सकते हैं, ना कृष्ण के समान हो सकते हैं। तो इसलिए किसी का भी नाम, भले ही वो ब्रह्मा जी का नाम हो या शिव जी का नाम हो, बाकी देवताओं का भी नाम हो, किसी का भी नाम हो, वो कृष्ण नाम के समान शक्तिशाली नहीं हो सकता।
भगवान के पवित्र नाम के कीर्तन मात्र से मनुष्य समस्त स्रोतों से एक ही समय घटित होने वाली नियत शक्ति प्राप्त कर सकता है। तो जब आप हरिनाम जप करते हैं तो आप हरिनाम से शक्ति भी प्राप्त करते हैं और आपको भग, भग जैसे बोलते हैं ना कि नरसिंह आरती गाते हैं हम और बाद में जय ध्वनि करते हैं कि सर्वभक्ति विघ्न विनाशक नरसिंह भगवान की जय। तो विघ्न विनाशक है भगवान स्वयं कृष्ण और उनके नाम। तो इसलिए कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि भगवान के पवित्र नाम तो हम जप कर ही रहे हैं, अब हम कोई भी जो है कुत्सित कार्य कर सकते हैं, पाप तो हमारा धुल ही रहा है। तो इसको बोलते हैं नाम के बल पर पाप करना। तो वो भी बहुत बड़ा अपराध है, वो हमें नहीं करना चाहिए। ऐसे व्यक्ति संसार के सबसे बड़े पतित व्यक्ति होते हैं जो पाप कार्य करे और सोचे मेरा पाप तो कट ही जाएगा, पाप कार्य मैं करता रहता हूँ, नाम लेता रहता हूँ, तो ये भी अपराध है, ऐसा नहीं करना चाहिए। हाँ, लेकिन अगर आ, उन्होंने नाम के बल पर पाप नहीं किया, पहले बहुत बड़ा भी पाप किया, जैसे कि अर्जुन को कृष्ण कहते हैं अगर आपको सर्वाधिक पापी भी समझा जाए, फिर भी अगर आप इस ज्ञान को प्राप्त करते हो तो भगवान की हम भक्ति करते हैं तो समस्त पापों से स्वतः ही मुक्त हो जाते हैं। तो जो व्यक्ति ऐसे करते हैं, भक्तों की निंदा या नाम के प्रति अपराध या भगवान कृष्ण के नाम को देवताओं के नाम के साथ तुलना करना या समान मानना, ऐसे व्यक्तियों को भगवान भी क्षमा नहीं करते, वैष्णवों के प्रति वो अपराध करते हैं और भगवान के जो गण हैं, भक्तगण भी क्षमा नहीं करते। सभी प्रकार से बिना किसी अपराध के अपने जीवन का उपयोग कृष्ण के यशोगान में लगाए, यही मनुष्य जीवन की सर्वोच्च सिद्धि है। श्लोक नंबर तेरह। खट्वांगो नाम राजर्षिः ज्ञात्वेयत्तामिहायुषः मुहूर्तात् सर्वमृत्सृज्य गतवानाभयं हरिम्। रा, राजा राजा खटवांग मतलब वो राजर्षि थे, राजा थे पर ऋषि जैसा ही थे वो। उनको देवता लोगों ने बुलाया था असुरों से युद्ध करने के लिए, बहुत पराक्रमी थे। देवलोक में ए, एक दिन हमारे यहाँ एक साल के बराबर होता है, तो इसलिए जब उन्होंने उनको देवताओं ने बोला प्रसन्न होकर कि आप क्या वर मांगना चाहते हो मांगो, तो खटवांग महाराज ने ये जानना चाहा कि मेरे जीवन का कितना समय बचा हुआ है ताकि वो भगवत भक्ति में सीरियस हो सके। तो अचानक देवताओं ने कहा कि आपके जीवन में तो कुछ ही क्षण है। तो खटवांग महाराज ने ये नहीं मांगा कि मुझे स्वर्ग में निवास दो, उन्होंने तुरंत कृष्ण के चरण कमलों में वो, वो क्षण बिताया और सर्वोच्च सिद्धि प्राप्त की। तो राजर्षि खटवांग को जब ये सूचना दी गई कि उनकी आयु का केवल एक क्षण मुहूर्त शेष है, तो उन्होंने तुरंत अपने आप को समस्त भौतिक कार्यकलापों से मुक्त करके परम रक्षक कृष्ण की शरण ले ली। तो इसलिए कई लोग हैं कि भौतिक जीवन की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए ही सब कार्य करते रहते हैं, वो आध्यात्मिक जीवन को ज़रा सा भी समय देना पसंद नहीं करते हैं। लेकिन जैसे हमें कहीं भी जाना है तो हम प्लानिंग करते हैं, बैग पैक करते हैं, या कोई दूसरे कंट्री में जाना है तो वीज़ा अरेंज करते हैं, पासपोर्ट जो है रेडी करते अगर नहीं है तो। तो फिर हमें जब दूसरा जन्म लेना ही है तो दूसरा गति है हमारे आत्मा का शरीर छोड़ने के बाद भी, तो क्यों ना हम फिर उसकी तैयारी करते हैं, वही हमारा मुख्य कर्तव्य होना चाहिए। महाराज जो है खटवांग ने इस तरह से जो है अपना जीवन सफल कर लिया। और महाराज युधिष्ठिर हो, चाहे जनक महाराज हो, परीक्षित महाराज हो, सब लोग ऐसे ही राजर्षि है जिन्होंने राजा तो बने रहे, कृष्ण उनको राजा बनाना चाहे तो वो राजा बनेंगे, अगर उनके पास कुछ भी नहीं है वो भी कृष्ण की इच्छा समझकर वो जो भी मिले उसी को ग्रहण करते हैं। भक्त का ये नेचर है। लेकिन मुख्य कर्तव्य राजा होकर भी वो लोग कभी भी भूले नहीं, अगले जीवन की उन्होंने तैयारी कर ली। तो इसलिए जो है मुख्य कर्तव्य के प्रति आप भले ही आज डॉक्टर है, इंजीनियर है, सोशल के लिए कुछ आप कर रहे हैं, सर्विस कर रहे हैं, लेकिन मुख्य कर्तव्य सबका एक ही है, कृष्ण की भक्ति, और उसी भक्ति के द्वारा ही वो अगले जीवन की तैयारी कर सकता है। श्लोक नंबर चौदह। तवाप्येतर्हि कौरव्या सप्ताहं जीवितावधिः उपकल्पय तत्सर्वं तावद्यत् सांपरायिकम्। हे महाराज परीक्षित, अब आपके आयु के सात दिन शेष हैं। इस अतएव इस अवधि में आप उन समस्त अनुष्ठानों को संपन्न कर सकते हैं जो आपके अगले जीवन के परम कल्याण के लिए आवश्यक है। जैसे व्यक्ति को पता चलता ही है, सब व्यक्ति को पता है कि एक दिन उनको इस शरीर को छोड़ना है, तो परीक्षित महाराज की तरह उनको तैयारी करना चाहिए। और ये शुकदेव गोस्वामी का उपदेश है कि ये जो सात दिन शेष परीक्षित महाराज के था, अब अगले जीवन का तैयारी करें। तो परीक्षित महाराज के पास तो सात दिन था, अलार्म क्लॉक था कि सात दिन बाद ही मृत्यु आएगी। क्या आपके हमारे पास कोई अलार्म क्लॉक है? किसी के पास भी अलार्म क्लॉक है? आप किसी के बारे में सुनते हैं और अच्छा खासा सब रहते हैं, अचानक कुछ हो जाता है और चले जाते हैं। तब अगर अगर हम ऐसा सोचे भी शायद तुरंत हॉस्पिटल ले जाते तो मृत्यु नहीं आती। जिसका आयु ओवर हो गया उसका अरेंजमेंट भी भगवान ऐसे ही करते कि हॉस्पिटल तक पहुंचने नहीं दिया, ताकि एक बहाना से उसको उस शरीर से दूसरे शरीर में स्थानांतरित किया जा सके, क्योंकि उसका आयु उतना ही होता है।
तो कई बार हॉस्पिटल में भी कई लोग बहुत दिनों तक वेंटिलेटर में रहते हैं, फिर चले जाते हैं। तो जिसको आ, समय कैसे भी उसको जाना ही है, किसी को हार्ट अटैक आता है, किसी को कैंसर होता है, किसी को कोई और बीमारियां होती है, तो कुछ कुछ ना कुछ बहाना तो चाहिए शरीर छोड़ने के लिए। तो वो समय आने पर सबको जाना पड़ेगा। इसीलिए हमें ये नहीं पता, परीक्षित महाराज के पास तो अलार्म क्लॉक था सात दिन, हमें कुछ नहीं पता, तो हमें हर दिन तैयारी के साथ ही बिताना चाहिए। और हर सुबह जब आंखें खोले कृष्ण को धन्यवाद करना चाहिए कि मुझे और एक दिन आपने दिया कि मैं आपकी भक्ति में जीवन बिता सकूं। श्लोक नंबर पंद्रह। अंतकाले तु पुरुष आगते गत साध्वसः छिन्द्यादसङ्गशस्त्रेण स्पृहां देहेनुयेच्चतम्। मनुष्य को चाहिए कि जीवन के अंतकाल में मृत्यु से तनिक भी भयभीत ना हो, जो कि संभव नहीं है। भय हमारे हृदय में हमेशा रहता है किसी ना किसी बात को लेकर। तो मृत्यु के समय फिर मृत्यु तो बहुत भयंकर होता है, कैसे भय ना हो? वो तभी पॉसिबल है जब हम जीवन भर भगवान की शुद्ध भक्ति करने का प्रयास करें, प्रैक्टिस करें, और इस तरह धीरे धीरे हमारे हृदय से भय नष्ट हो जाएगा, फिर मृत्यु का भी भय नहीं रहेगा। भक्त लोग मृत्यु के समय भी कृष्ण को ही स्मरण करते हैं। एक बार मथुरा में ऐसा हुआ, कुछ लोग शरीर छोड़ने वाले थे, मरने वाले थे, तो वो उस अवस्था में भी कृष्ण का स्मरण में लगा दिया अपने आप को। तो ऐसा सिर्फ शुद्ध भक्त के साथ ही हो सकता है। तो बहुत इम्पॉर्टेंट है, ये बहुत इम्पॉर्टेंट उपदेश है शुकदेव गोस्वामी का कि मनुष्य को अंतकाल में तनिक भी मृत्यु से भयभीत नहीं होना चाहिए, अपितु वो भौतिक शरीर से तथा उससे संबंधित सारी वस्तुओं एवं उसकी समस्त इच्छाओं से अपनी आसक्ति तोड़ ले। अगर कोई ऐसे भी बोल दे मृत्यु के समय कि मैं समस्त भौतिक आसक्ति का परित्याग करता हूँ, काफी है। तो एक वचन से ही एक्चुअली उनका परित्याग करने की भावना पैदा हो जाता है। आपने कभी ये ट्राई किया? आजकल ना साइकोलॉजिकल उसमें आ, बहुत सारे लोग इसको जो है मोटिवेशनल व्यू से भी देखते हैं, मोटिवेशनल पॉइंट से भी देखते हैं कि व्यक्ति जो है आ, अपने आप से ही बात करते हैं। मान लीजिए आईने में देखकर बात करें या खुद में, तो उससे उनको मोटिवेशन, आधा घंटा भी अगर बात कर ले ऐसा, तो उसको बहुत मोटिवेटेड वो फील करता है, सेल्फ मोटिवेटेड हो जाता है। तो भगवान के भक्त जो है निरंतर भगवान से बात करते हैं और भगवान के प्रति प्रेम नहीं जागृत होता है तो उनको विषाद आता है, वो विषाद भी आध्यात्मिक आध्यात्मिक है। भगवान की सेवा कुछ प्रॉपरली नहीं कर पाए किसी कारण बस ग्लानि हो जाती है, तो ग्लानि भी आध्यात्मिक है। तो इस प्रकार जो है वो हर दिन ये प्रयास करते हैं कि भौतिक वस्तुओं के प्रति उसका आकर्षण ना रहे और भौतिक इच्छाओं से वो प्रेरित ना हो, भौतिक आसक्तियों का त्याग कर दे।
स्थूल भौतिकतावाद की ये मूर्खता है कि लोग इस संसार में स्थायी रूप से रहना चाहते हैं। आप किसी को भी बोलो कौन ये संसार छोड़ना चाहते हैं, कोई भी नहीं छोड़ना चाहते हैं। लेकिन ये निश्चित है जो सृष्टि हुआ है, जिसका जन्म हुआ है, उसका मृत्यु भी होगा। लेकिन फिर भी मूर्ख लोग जो है वो सोचते हैं कि शायद हम इतना जल्दी नहीं जाएंगे, तो वो लोग ढूंढते रहते हैं कि कैसे मृत्यु ना हो, इसका उपाय कहीं मिल जाए, कैसे बूढ़े ना हो। लेकिन इसका उपाय एक ही है, वो है भगवान कृष्ण की भक्ति और भगवत धाम के लिए प्रयाण करना। भगवत गीता का प्राथमिक उपदेश है कि मनुष्य ये जाने कि इस शरीर के अंत होने पर हमारा व्यक्तित्व समाप्त नहीं होता, हमारी पहचान खत्म नहीं हो जाती है, क्योंकि शरीर तो मात्र बाहरी वस्त्र है। आप जब वस्त्र चेंज करते हैं, कपड़ा चेंज करते हैं, तो क्या आपका।